दोस्तों तो आज हम बात करने वाले MP police के हुए पेपर के बारे में, जो आठ 8 January जिनका पेपर था उनके पेपर में जो क्वेश्चन आए थे उनके बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपका भी एग्ज़ाम है आने वाली तारीखों में तो आप इस क्वेश्चन को देखकर जाइएगा और समझिएगा किस टाइप के क्वेश्चन MP police में GK और जी करंट अफेयर का पूछे जा रहे हैं MP police में। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन से क्वेश्चन आए हुए थे आठ तारीख के शिफ्टों में। सबसे पहला क्वेश्चन था, चलने फिरने से कौन सी पेशियाँ काम करती है? तो इसका आंसर होने वाला है कंकाली पेशी। चलने फिरने से कंकाली पेशियाँ काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो साथियों विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है और आपको अदर्स भी विटामिन याद करके जाना है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, ठीक है। और विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। कौन सा रोग? बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है, ठीक है। तीनों चारों आपको जो है विटामिन सी की कमी से कौन कौन से रोग होता है वो पूरे याद कर लीजिएगा। नंबर तीसरे का क्वेश्चन आया था, ध्वनि को किससे मापा जाता है? ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? डेसिबल है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन की समाधि कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तानसेन की जो समाधि है कहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश में? तो वो है ग्वालियर पर स्थित है। तानसेन की समाधि पूछा गया था MP के क्वेश्चन से। फिर पूछा गया था धान का कटोरा किसे कहते हैं? तो यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया था, MP में धान का कटोरा किसको कहा जाता है? तो वहाँ MP में दतिया को कहा जाता है धान का कटोरा, ठीक है साथियों। तो इसका दतिया आंसर सही रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह करंट अफेयर से पूछा गया क्वेश्चन था कि संजू रा, राजस्थान रॉयल्स के कप्तान कौन थे इस साल आईपीएल के? तो संजू सैमसन को राजस्थान रॉयल्स का कप्तान बनाया गया था इस साल के आईपीएल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, MP का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो आप सभी को पता है MP का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? राला मंडल अभ्यारण्य, जो कि कहाँ पर स्थित है? इंदौर पर स्थित है। राला मंडल अभ्यारण्य जो इंदौर पर स्थित है और इसकी स्थापना, इसका शुभारंभ होता है 1989 में, ठीक है। और यहाँ पर से एक और क्वेश्चन बनता है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो सबसे बड़ा अभ्यारण्य हो जाएगा नौरादेही अभ्यारण्य, ठीक है। नौरादेही अभ्यारण्य सबसे बड़ा अभ्यारण्य जो कि कहाँ पर है? सागर पर स्थित है। तो ये भी आप याद कर लीजिएगा, नौरादेही अभ्यारण्य सबसे छोटा अभ्यारण्य राला मंडल है और सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरादेही अभ्यारण्य जो कि सागर पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? तो साथियों भूकंप की तीव्रता जो है सिस्मोग्राफ नामक यंत्र से मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतों का मेला कहाँ लगता है? भूतों का मेला जो है बैतूल में लगता है, बैतूल के मलाजपुर में, ठीक है। यहाँ पर स्थान भी बता दे रहा हूँ मैं, मलाजपुर पर लगता है, ठीक है, मलाजपुर पर। कभी कभी गांव का नाम भी पूछ लिया जाता है। साथियों MP police के पेपर में एक ना एक मेले आपको देखने को जरूर मिलेंगे, तो मेले जरूर याद करके चले जाना, क्योंकि हर एक पेपर में मेला जरूर पूछा है कि कौन सा मेला कहाँ लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका की खोज किसने की थी? तो भीम भीमबेटका की खोज विष्णु वाड़कर ने की थी। अब यहाँ पे ये भी क्वेश्चन बन सकता है, भीमबेटका कहाँ पर है? तो भीमबेटका की गुफा कहाँ पर है? तो ये भी आपको मिलेगी रायसेन में। ये क्वेश्चन भी आप याद जरूर कर लीजिएगा कि रायसेन में भीमबेटका की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयविलास पैलेस कहाँ पर है? ठीक है, जयविलास पैलेस जो है ग्वालियर पर स्थित है, ठीक है, ग्वालियर पर स्थित है। और यहाँ पर इसका निर्माण, निर्माण किसने किया था ये भी पूछा जाता है। तो इसका जो निर्माण किया था जयाजीराव सिंधिया ने किया था, ठीक है, जयाजीराव सिंधिया ने इसका निर्माण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबल नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? तो चंबल नदी का उद्गम इंदौर के महू से हुआ है। और यहाँ पे पहाड़ी भी पूछ लिया जाता है, तो वह कौन सी पहाड़ी है? जानापाव पहाड़ी, ठीक है, जानापाव पहाड़ी से चंबल नदी का उद्गम हुआ है इंदौर के महू से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति कौन है? प्रथम राष्ट्रपति कौन है भारत के? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति बनाए गए थे, ठीक है। तेली का मंदिर कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तेली का मंदिर पूछा हुआ है, मंदिर से भी एक न एक क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेंगे MP के। तेली का मंदिर ग्वालियर में स्थित है, ठीक है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में दक्षिण अफ्रीका के टेस्ट की कप्तानी कौन कर रहा है? तो अभी जो है दक्षिण अफ्रीका के साथ टेस्ट सीरीज होना है, उसकी कप्तानी कौन कर रहा है? आप सभी को पता है रोहित शर्मा जो है चोटिल हो गए हैं, तो उनके स्थान पर के एल राहुल कप्तानी करेंगे, ठीक है। के एल राहुल को इसकी कप्तानी दे दी गई है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा के एल राहुल। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, राम मंदिर में कुल कितनी मंजिल है? तो ये क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं मिला है, तो यदि आपको मिला होगा तो आप कमेंट सेक्शन पर जरूर बताइएगा कि राम मंदिर में कुल कितनी मंजिल है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोहर महल कहाँ पर स्थित है? ठीक है, मैंने आपको बताया था महल, मंदिर, गुफा और मेले से एक न एक क्वेश्चन MP से जरूर पूछ रहा है, तो इनको अच्छे से तैयार कीजिएगा। गोहर महल जो है आपके भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उत्सव कहाँ पर होता है? ठीक है, मध्य प्रदेश उत्सव जो दिल्ली पर होता है, यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन होते हैं लोग। इसके और भी क्वेश्चन बनते हैं, मैं आपको बता दे रहा हूँ कौन कौन से क्वेश्चन बनेंगे इसके। एक और आता है खजुराहो, खजुराहो समारोह कहाँ पर होता है? तो खजुराहो समारोह जो है खजुराहो में होता है, ठीक है, खजुराहो में होता है। और एक और क्वेश्चन बनता है तानसेन समारोह कहाँ होता है? यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट को। तानसेन समारोह जो है साथियों ग्वालियर में होता है, ठीक है, ग्वालियर में तानसेन समारोह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेक सागर का संबंध किस खेल से है? तो विवेक सागर का संबंध हॉकी से है। और यहाँ, यहाँ पर ये भी पूछ सकता है, अब मैं इसकी डिटेल आपको दे रहा हूँ। विवेक सागर कहाँ से थे? विवेक सागर इटारसी से थे, ठीक है, मध्य प्रदेश के इटारसी से थे। तो ये हॉकी खेलते थे विजय, विवेक सागर। टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने अर्जेंटीना को हराया था, ठीक है। ये बहुत ही फेमस व्यक्ति है विवेक सागर, हॉकी से रिलेटेड है और ये इटारसी से बिलोंग करते हैं। काबरा की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? तो साथियों काबरा की गुफाएं जो है रायगढ़ में स्थित है, ठीक है। रायगढ़ कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में, इसको भी याद जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, छत्तीसगढ़ में है रायगढ़ की गुफाएं। होलकर वंश के संस्थापक कौन कौन है? होलकर वंश के संस्थापक जो है मल्हार राव होलकर है, ठीक है, जो कहाँ से थे? जो इंदौर से थे, ठीक है साथियों, इंदौर से थे मल्हार राव होलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाण सागर परियोजना किस नदी पर है? तो बाण सागर परियोजना सोन नदी पर है, परियोजना भी पूछा गया है MP के पेपर में, ठीक है। त्रिपुरा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था? त्रिपुरा को जो पूर्ण राज्य का दर्जा 1972 को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का पूर्वी जिला कौन सा है? तो पूर्वी जिला सिंगरौली है। मैं आपको चारों जिले बता दे रहा हूँ कि कौन कौन से कौन से दिशा में सबसे पूर्वी में है आपका जो है सिंगरौली है, ठीक है, आपको सिंगरौली देखने को मिलेगा। और आपका जो है पश्चिम में आपको जो है अलीराजपुर देखने को मिलेगा, पश्चिमी है अलीराजपुर। और उत्तरी है आपका मुरैना, उत्तर में आपको मुरैना मिलेगा। और यहाँ पर आपको जो है दक्षिण में आपको बुरहानपुर देखने को मिलने वाला है, बुरहानपुर, ठीक है। ये चारों आप याद कर लीजिएगा, आपको चारों याद हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया जीवन चक्र की खोज किसने की थी? तो मलेरिया जीवन चक्र की खोज की थी 1880 में लुइस अल्फोंस ने, ठीक है। तो ये इतने क्वेश्चन थे साथियों। और क्वेश्चन है, कोशिका के आधार को किससे मापा जाता है? तो कोशिका के आधार को मापने की इकाई माइक्रोन है, ठीक है। कोशिका के आकार को माइक्रोन से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रायगढ़ की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? तो रायगढ़ की गुफाएं जो है छत्तीसगढ़ में स्थित है। तो ये क्वेश्चन जो है 8 तारीख के शिफ्ट में पूछा गया था, GK, GS और करंट अफेयर के क्वेश्चन है। तो I hope आपके लिए ये हेल्पफुल होंगे, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा। MP में मेले से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है, मेले, गुफाएं और महल से कि कौन सा महल कहाँ पर है, तो तैयार जरूर कीजिएगा। और हर दिन के शिफ्टों के क्वेश्चन की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।